दोस्तों Bank of Baroda का इंटरनेट बैंकिंग आप यूज़ कर रहे हो और नेट बैंकिंग से आपको पिछले छः महीने या फिर एक साल का स्टेटमेंट निकालना है तो वो आप कैसे निकाल सकते हो, यानी कि डाउनलोड कर सकते हो, ये बताने वाला हूँ। चैनल पर नए हो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। video स्टार्ट करते हैं। दोस्तों नेट बैंकिंग से Statement download करना है तो सबसे पहले आपके फ़ोन के अंदर कोई एक वेब ब्राउज़र ओपन कर लीजिए और यहाँ पे BOB net banking search कीजिए। Bank of Baroda dot in का आपको BOB world internet banking का ऑप्शन मिल जाएगा। इसे सिलेक्ट करके आगे बढ़ जाना है। अब नेक्स्ट पेज पे यहाँ पे login का ऑप्शन मिलता है, बट यहाँ पे login नहीं करना है। नीचे आके यहाँ पे directly retail user login select कीजिए और फिर हम आ जाएंगे login पेज के ऊपर। तो यहाँ पे User ID एंटर कीजिए, login के ऊपर टैप कीजिए, आगे जाने के बाद Password एंटर करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो login प्रोसेस जो है एक बार कंप्लीट करना है और उसके बाद में आगे क्या करना है बता देता हूँ। दोस्तों जैसे ही आप login प्रोसेस कंप्लीट करते हो यहाँ पे होम पेज के ऊपर हम आ जाएंगे। अब यहाँ पे तीन डैश का ऑप्शन जो है आपको मिल जाएगा। अब ये प्रोसेस जो है मैं फ़ोन के ऊपर दिखा रहा हूँ, लेकिन सेम प्रोसेस आप पीसी लैपटॉप के ऊपर भी फॉलो कर सकते हो। तीन डैश पे टैप करने के बाद यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे अकाउंट सेक्शन के अंदर सबसे पहले आपको जाना है और अकाउंट में जाने के बाद यहाँ पे मोर डिटेल आपको सिलेक्ट करना है। मोर डिटेल्स में और भी बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं, लेकिन यहाँ पे अकाउंट समरी के ऊपर टैप करके हम आगे बढ़ जाएंगे। अब जैसे ही अकाउंट समरी के ऊपर हम टैप करके आगे आते हैं, यहाँ पे बेसिक चीज़ें कुछ दी गई है। ऑपरेटिव अकाउंट्स आपके कितने हैं तो वो नंबर यहाँ पे शो किया जाएगा। तो मेरा एक ही एक्टिव अकाउंट है तो वो एक यहाँ पे शो हो रहा है। अगर मैं नीचे जाऊँ तो यहाँ पे मैं मेरा अकाउंट नंबर चेक कर सकता हूँ, ब्रांच क्या है वो चेक कर सकता हूँ, अवेलेबल बैलेंस कितना है वो भी चेक कर पाऊंगा। अब आपको Statement download करना है दोस्तों, तो यहाँ पे देखिए बैलेंस के आगे तीन डॉट का ऑप्शन मिलता है, उसे सिलेक्ट कीजिए। यहाँ पे जनरेट अकाउंट स्टेटमेंट का ऑप्शन आपको पहला ही मिल जाएगा, तो जनरेट अकाउंट स्टेटमेंट पर टैप करना है। नेक्स्ट पेज पे आने के बाद यहाँ पे नीचे आप आपके रिसेंट ट्रांजैक्शन चेकआउट कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ रिसेंट ट्रांजैक्शन आप यहाँ पे नीचे चेक कर पाओगे। और यहाँ पे एक छोटा एरो का ऑप्शन आपको मिलता है, वो अगर आप सिलेक्ट करते हो तो यहाँ पे आप last fifteen transaction, last seven day transaction, last fourteen days transaction या फिर लास्ट थर्टी डेज के ट्रांजैक्शन चेक कर पाओगे। लेकिन यहाँ पे कहीं पे भी आपको लास्ट सिक्सटी डेज या फिर you know last six months का या फिर लास्ट वन ईयर का अकाउंट Statement download करने का ऑप्शन या शो नहीं करेगा। तो उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पे देखिए सर्च ट्रांजैक्शन का ऑप्शन मिल रहा है, सर्च ट्रांजैक्शन पे टैप कीजिए और सबसे पहली चीज़, ये जो लास्ट एंड ट्रांजैक्शन पे ये बॉक्स सिलेक्टेड है, इसे आपको डेट वाले इस पे जो है सिलेक्ट करके रखना है। अब यहाँ पे आप डेट सिलेक्ट कर सकते हो कि आपको कब से लेके कब तक स्टेटमेंट चाहिए। तो यहाँ पे मैं दो हज़ार तेईस से लेके मार्च के एक दो हज़ार चौबीस तक का ट्रांजैक्शन रख लेता हूँ। तो आप देख सकते हो डेट यहाँ पे मैंने सेट कर दिया एक मार्च दो हज़ार तेईस से लेके एक मार्च दो हज़ार चौबीस। बस ये चीज़ याद रखना कि यहाँ पे ये ऑप्शन जो है डेट पर सिलेक्टेड होना चाहिए। इसके बाद में ये चीज़ें होने के बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पे सिंपली सर्च के ऊपर टैप करना है।
अब दोस्तों जैसे ही आप सर्च के ऊपर टैप करते हो, यहाँ पे ट्रांजैक्शन की लिस्ट जो है आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पे आप पेजेस देख सकते हो कितने पेजेस यहाँ पे आ चुके हैं। डेट भी आप चेक कर सकते हो कि तेईस तक के ट्रांजैक्शन भी यहाँ पे शो हो रहे हैं। अब इसे डाउनलोड करने के लिए आपको नीचे डायरेक्टली डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा। तो जो रेड कलर का आइकॉन है दोस्तों पीडीएफ का, वो आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद जैसे ही फाइल डाउनलोड हो जाती है उसके बाद में आपके फ़ोन के अंदर पीडीएफ व्यूअर होगा, तो वो सिलेक्ट करके आप फाइल को ओपन कर सकते हो। अब यहाँ पे पासवर्ड पूछा जा रहा है दोस्तों, तो आप आपका mobile number as a password use कर सकते हो। तो एंटर करके सिंपली ओके पे टैप कीजिए। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों स्टेटमेंट यहाँ पे शो हो रहा है। अब ये मैंने पिछले एक साल का स्टेटमेंट निकाला है, हालांकि मेरे बहुत ज़्यादा ट्रांजैक्शन नहीं थे तो इतना विजिबल हो रहा है, लेकिन मैं आपको जूम करके डेट दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे स्टेटमेंट पीरियड पे आप देख सकते हो दोस्तों, एक मार्च 2023 से लेके एक मार्च 2024 तक का जो है ये स्टेटमेंट जनरेट हुआ है। तो इसी तरीके से आप छः महीने का डेट सेट करके छः महीने का स्टेटमेंट जो है डाउनलोड कर सकते हो। तो बस दोस्तों यही सिंपल तरीका है जिसकी मदद से आप आपके BOB net banking se statement download कर पाओगे। वीडियो अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, लाइक सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.